हाय गाइस, मैं बनाने जा रही हूँ Anda masala. तो ये मैंने फ्राई पैन को गर्म कर लिया है। इसमें हम डालेंगे 3 टेबलस्पून Oil. जब तेल गर्म हो जाए तो इसमें हम 3 मीडियम साइज़ की बारीक कटी हुई प्याज डालेंगे। प्याज को तब तक पकाना है जब तक ये लाइट ब्राउन नहीं हो जाती। जब प्याज लाइट ब्राउन हो जाए इसमें हम डालेंगे 2 मीडियम साइज़ के टमाटर। टमाटर को भी बारीक काटना है, इससे टमाटर जल्दी पकेंगे। और टमाटर के पकने के प्रोसेस को फास्ट करने के लिए हम इसमें डालेंगे नमक। तो नमक आप अपने टेस्ट के हिसाब से डाल लीजिए। यहाँ मैंने हमारे टेस्ट के हिसाब से नमक डाल लिया है। अब हम इसे करेंगे मिक्स। मिक्स करने के बाद इसे हम पकने के लिए रख देंगे ताकि ये सॉफ्ट हो जाए। ऑलमोस्ट हमारा टमाटर पक चुका है। इसमें हम डालेंगे 2 हरी मिर्च। थोड़ा और इसे पका लेते हैं ताकि टमाटर अच्छी तरीके से सॉफ्ट हो जाए। हमारा टमाटर पक चुका है। अब हम इसमें डालेंगे मसाले। तो ये आधा चम्मच हल्दी पाउडर है, 2 चम्मच लाल मिर्च पाउडर। तीखा आप अपने हिसाब से कम या ज़्यादा कर सकते हैं। 2 चम्मच धनिया पाउडर, आधा चम्मच garam masala पाउडर, आधा चम्मच काली मिर्च पाउडर। इन सभी मसालों को हम भून लेंगे। मसाले अच्छी तरीके से पक जाएं तो अब हम इसे थोड़ा ग्रेवी टाइप बनाने के लिए हम इसमें ऐड करेंगे पानी। जितना प्याज और टमाटर है उतने ही लेवल तक आपको पानी डालना है और इसे पका लेना है। देखिए ये पक गया है। अब हम इसमें अंडों को ब्रेक करके हम इसमें डालेंगे। अंडे डालने के बाद हम इसे लो फ्लेम पर पकने के लिए रख देंगे। ये बहुत ही बेस्ट रेसिपी है, बहुत ही अच्छी बनती है। आप लोग ट्राई करना और बताना कि आप लोगों को ये रेसिपी कैसी लगी।